तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel study zone engineering में। तो दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं हम स्पीड टाइम एंड डिस्टेंस के बारे में, और आज की वीडियो में बात करेंगे क्वेश्चन ऑन ट्रेन। जो ट्रेन पे जैसे क्वेश्चन आते हैं, सारे क्वेश्चन हम एक पहला कॉन्सेप्ट देखेंगे और उसके जितने भी क्वेश्चन बनते हैं सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो आइए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो पहले बताऊंगा मैं कॉन्सेप्ट नंबर वन और फिर उस पर कुछ दो से तीन क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे, और आज की वीडियो में इतना ही होने वाला है। तो कॉन्सेप्ट नंबर वन है, if a train cross a pole, tree और मैन। अगर एक ट्रेन है जो कि एक खंबे को पार करती है, एक पेड़ को पार करती है और एक आदमी को या बच्चे को या किसी औरत को पार करती है, तो उस केस में क्या होगा है कि ये मान लीजिए खंबा है, ये पेड़ है और ये बच्चा खड़ा है कोई, अगर किसी भी एक चीज को पार करती है, तीनों को पार करती है, तो अगर आपको क्वेश्चन में कोई एक चीज गिवन होगी, या तो खंबा गिवन होगा, या तो पेड़ गिवन होगा, या तो कोई आदमी या कोई औरत या कोई बच्चा जो भी गिवन होगा, तो ये ट्रेन ऐसी ऐसी आती है ट्रेन, ठीक है, और ये अगर ऐसी स्पीड से क्रॉस कर देगी इसको, तो इसमें क्या हो जाएगा, डिस्टेंस हम क्या लेंगे, लेंथ ऑफ ट्रेन लेंगे। जो ट्रेन की जो लंबाई होगी वही हम डिस्टेंस में लेंगे। तो यही था कॉन्सेप्ट नंबर वन। अब इस पर हम क्वेश्चन सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो ट्रेन की दूरी हम कितनी लेंगे, लंबाई, ट्रेन की लंबाई तो हम दूरी लेंगे, ठीक है। क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, पहले हम क्वेश्चन को पढ़ेंगे, समझेंगे, उसके बाद इसका सॉल्यूशन करेंगे। A train is 125 meter long. It takes 30 seconds to cross a tree by the railway line. Then the speed of train is in kilometer per hour. एक ट्रेन की लंबाई 125 मीटर है, अगर वो 30 सेकेंड में एक पेड़ को पार करती है जो कि रेलवे लाइन के पास में है, तो ट्रेन की दूर ट्रेन की गति ज्ञात कीजिए किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। तो आपको क्या बोला है कि ट्रेन की स्पीड ज्ञात करनी है, स्पीड निकालनी है ट्रेन की, और काय में निकालनी है, किलोमीटर पर आवर में, ठीक है। तो ट्रेन की जो फॉर्मूला क्या होता है, अपन फॉर्मूला क्या लगाएंगे, speed is equal to distance upon time. पर यहाँ पर एक क्वेश्चन पर पढ़ने पर क्या लग रहा है कि डिस्टेंस तो हमें गिवन ही नहीं है, तो डिस्टेंस क्या लेंगे हम, देखो यहाँ पे क्या लिखा है कि ये क्रॉस अ ट्री मतलब एक पेड़ को पार कर रही है, तो उसके लिए हम डिस्टेंस क्या लेंगे, ट्रेन की लंबाई यानी लेंथ ऑफ ट्रेन लेंगे। तो डिस्टेंस क्या हो गया, लेंथ ऑफ ट्रेन हो गया, ठीक है। और यहाँ पर एक और समस्या आ गई है, ये किलोमीटर में निकालना है और इसकी लेंथ कितनी मीटर में ही होती है, तब इससे भी हम क्या करेंगे, आंसर निकालने के बाद मीटर प्रति सेकंड को किलोमीटर प्रति घंटे में कन्वर्ट कर देंगे, ठीक है। और डिस्टेंस कितनी हो गई हमारी, 125 मीटर, ठीक है। टाइम दिया है 30 सेकेंड, तो क्या करेंगे हम, इस डिस्टेंस अपॉन टाइम लगा देंगे पहले तो, तो 125 बटे 30 आ गया, ठीक है, 125 अपॉन 30 आ गया। उसके बाद हम क्या करेंगे, आपको मीटर से किलोमीटर में जाना है, मतलब मीटर पर सेकेंड से किलोमीटर पर प्रति आवर में जाना है, तो आपको 18 बाय 5 का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हमने कर दिया मल्टीप्लाई बाय 18 बाय 5, तो ये काटा पिट्टी करने पर हमारा आंसर आएगा 15 किलोमीटर पर आवर। आपको कैलकुलेशन तो आती होगी बहुत अच्छे से, ये बहुत इजी कैलकुलेशन है यहाँ पर। तो आपका आंसर आएगा 15, जो कि आंसर आएगा किलोमीटर पर आवर में आएगा, ठीक है। आई होप आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा, आ रहा होगा कुछ समझ समझ में। अगर कुछ समझ में नहीं आ रहा तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिए, मैं अगले वीडियो में उसको एक्सप्लेन कर दूंगा। तो वापस समझते क्वेश्चन को एक बार जल्दी से। अगर ट्रेन की लेंथ है 125 मीटर, वो 30 सेकेंड में एक पेड़ को पार करती है, तो ट्रेन की स्पीड निकालनी है। तो इस केस में क्या होता है कि हम जो डिस्टेंस लेते हैं वो ही ले, ट्रेन की लंबाई यानी लेंथ ऑफ ट्रेन ही ले लेते हैं। तो ये डिस्टेंस हो गया, ये टाइम हो गया, डिस्टेंस अपॉन टाइम आंसर आ जाएगा। पर ये किलोमीटर पर आवर में मांग रहा है तो 18 में 5 का मल्टीप्लाई भी कर देंगे अपन। इजी क्वेश्चन था। अगला question, if a train with a speed of 60 kilometre per hour cross a pole in 30 seconds, what is the length of train in metre is. देखो, अगर एक ट्रेन की जो गति है वह 60 किलोमीटर प्रति घंटा है और वह 30 सेकंड में एक खंबे को पार कर रही है, तो ट्रेन की लंबाई ज्ञात कीजिए जो कि मीटर में आनी चाहिए। मतलब अगर आपको ऐसा क्वेश्चन दिया है तो इसमें क्या अप्रोच लगेगी, ये अलग अप्रोच लगेगी, मैं बताता हूं मैं आपको। पर ट्रेन की जो लेंथ निकालनी है आपको ये इसमें मीटर नहीं दिया हुआ होगा, कभी-कभी ही दिया होगा, तो भी आपको आंसर मीटर में ही निकालना है, क्योंकि ट्रेन की जो लंबाई होगी वो मीटर में ही होती है। कभी आपने सुना है कि ट्रेन 1 किलोमीटर लंबी है, 2 किलोमीटर लंबी ट्रेन आ रही है? कभी नहीं होगी। तो ट्रेन की जो लंबाई होगी वो मीटर में ही निकालना आपको, ठीक है। स्पीड गिवन है अपन को, क्या क्या चीज जो अपन को ज्ञात है वो निकाल ले, लिख देते हैं। स्पीड गिवन है, ठीक है, तो स्पीड निकाल देंगे अपन। कैसे निकालेंगे स्पीड में, हम क्या करेंगे, अब किलोमीटर प्रति घंटे को मीटर प्रति सेकंड में कन्वर्ट करेंगे। तो क्या करेंगे, पाँच बटे अठारह का मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, कर दें मल्टीप्लाई पाँच बटे अठारह का। अब डिस्टेंस क्या होता है, स्पीड इंटू टाइम होता है, बस वही 30 का मल्टीप्लाई कर दो इसके अंदर, जो आंसर आएगा वो काय में आएगा, मीटर में आएगा, वही क्या होगी, ट्रेन की लेंथ होगी।
तो डिस्टेंस आ गई 500 मीटर। काटा पीटी कर दो, क्या होगा यहाँ से, ये तीन बार जाएगा, ये दस बार जाएगा, फिर ये एक और फिर ये दस, पाँच सौ आ जाएगा आपका आंसर। दस गुणित पाँच गुणित पाँच, पाँच सौ आ जाएगा आपका आंसर, ठीक है। बहुत ही इजी कैलकुलेशन थी। तो देखो अगर स्पीड गिवन हो और टाइम भी गिवन हो तो अपन लेंथ निकाल सकते हैं, मतलब डिस्टेंस निकाल सकते हैं। और इस केस में लेंथ ही डिस्टेंस होगी और डिस्टेंस ही लेंथ होगी, ठीक है। और ट्रेन की लेंथ हर बार मीटर में ही निकालना है, आपको क्वेश्चन में गिवन नहीं होगा पर मीटर में ही आपको निकाल के देना आंसर। अगला क्वेश्चन है सेम टू सेम वही क्वेश्चन है, बस डेटा चेंज है। यदि एक ट्रेन साठ प्रति घंटे की रफ्तार से एक खंबे को नौ सेकंड में पार करती है तो ट्रेन की लंबाई ज्ञात कीजिए। If a train with a speed of 60 kilometer per hour crosses a pole in a 9 seconds, what is the length of train in meter is? वही अप्रोच है, स्पीड दी हुई है, स्पीड को हम कर, कन्वर्ट कर लेंगे मीटर प्रति सेकंड में। उसके बाद क्या करेंगे, distance is equal to speed upon time होता है, होता है आपको सबको पता ही है ये। और नाइन से मल्टीप्लाई कर देंगे, टाइम से मल्टीप्लाई कर देंगे स्पीड का, तो जो आंसर आएगा वो काय में आएगा, मीटर में आएगा। देखो नाइन वन जा नाइन, नाइन टू जा एटीन, टू इधर टू वन जा टू, उधर थर्टी हो जाएगा, तो thirty into five divided by two, ठीक है, आंसर आएगा वन फिफ्टी। देखो नाइन वन जा नाइन हो जाएगा, नाइन टू जा एटीन हो जाएगा, और टू से क्या कट जाएगा, फाइव कट जाएगा, सिक्सटी कट जाएगा मतलब। तो कितनी बार में कटेगा, थ्री बार, थर्टी बार में, तो thirty into five one fifty metre आ जाएगा, ठीक है। बहुत इजी कैलकुलेशन, आपको कैलकुलेशन करते आता ही होगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। आज मैंने आपको बहुत छोटा कॉन्सेप्ट बताया, फर्स्ट कॉन्सेप्ट बताया। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करना, और ऐसे ही क्वेश्चन अगर आपको करने हो और क्वेश्चन चाहिए तो कमेंट सेक्शन में जवाब दे देना, तो मैं अगले वाले लेक्चर में आपको पहले क्वेश्चन प्रोवाइड कर दूंगा, उसके बाद अपन अगला टॉपिक पढ़ेंगे। तो बने रहिए चैनल के साथ। अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए। नीचे आपको लाल कलर का बेल आइकॉन दिख रहा होगा, मतलब नोटिफिकेशन आइकॉन दिख रहा होगा, वहाँ भी सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए वीडियो को, समझ में आती है तो वीडियो। मिलते हैं अगली वीडियो में, तो के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।